Good morning student. I Deepika Solanki going to teach you the lesson number four that is the little egg. आज जो हम लेसन पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है लिटिल एग, एक छोटा सा अंडा। आपने भी कहीं ना कहीं एक एग तो देखा ही होगा, अंडा तो देखा ही होगा। वो हो सकता है आपके घरों में स्पैरोज़ ने कभी रखा हो नेस्ट में, वो वाले एग आपने देखे हों, या किसी फ़ोटो में देखे हों, वीडियोस में, टीवी में, कहीं ना कहीं तो आपने देखे होंगे कि एग कैसे होते हैं, है ना। तो यहाँ पर कुछ एनिमल्स की पिक्चर्स दी गई है और उनके बेबीज़ की पिक्चर्स दी गई है, दिखाई दे रही है। आपको क्या करना है, जो एनिमल का नेम लिखा है उसके बेबी के नेम से उसको मैच करना है। जैसे मनुष्य के बेबी का नाम क्या होता है, उसको क्या कहते हैं, बच्चा कहते हैं ना, होता है ना कि पर्सन का क्या होता है या पीपल का चाइल्ड होता है। ऐसे ही एक केट का क्या होता है, केट के बेबी को क्या कहा जाता है, तो केट के बेबी को कहा जाता है, जो ऑलरेडी गिवन है आपके पास, किटन। क्या कहते हैं, kitten. A cat and a kitten, ठीक है। A dog and a dog के बेबी को क्या कहते हैं, नीचे लिखा है यहाँ पर, डॉग के बेबी को कहते हैं puppy. A dog and a puppy. ऐसे ही थर्ड नंबर पे हमारे पास है एक शिप, भेड़, है ना, भेड़ मतलब शिप, और उसके बेबी को क्या कहते हैं, lamb. A sheep and a lamb. ऐसे ही टाइगर, तो a tiger and a cub, tiger के बेबी को क्या कहते हैं, कब कहते हैं, ठीक है। और a cow and a cow के बेबी को क्या कहते हैं, काफ कहते हैं। सबके घर में होगा ना, या फिर आपके आस पड़ोस में तो ज़रूर होगी गाय, तो उसके बेबी को English में क्या कहते हैं, calf. A chicken and a hen, यानी मुर्गी के बेबी को क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं चिक। चिकन का क्या होगा, चिक। अब सबसे बेस्ट थिंग क्या है, आपको ये बताना है कि आपका फेवरेट बेबी एनिमल कौन है। कौन है आपका फेवरेट बेबी एनिमल? बिल्ली का बच्चा पसंद है, कुत्ते का, भेड़ का, शेर का, काऊ का, सॉरी चीते का, काऊ का, या फिर मुर्गी का? किसका बच्चा सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़रा आंसर दो। तो मैं बोलूँ तो मुझे तो पपी बहुत पसंद है। डॉग के बेबीज़ जो होते हैं ना, वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। आप भी बताइए आपको क्या-क्या अच्छा लगता है, कौन से बेबी एनिमल अच्छे लगते हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट लेसन पे आते हैं, जहाँ हमारा लेसन जो है स्टार्ट हो रहा है।
हमारी स्टोरी स्टार्ट होती है एक एग के साथ। Read this story about a chick. किसके बारे में है ये स्टोरी? एक चिक के बारे में। अभी हमने पढ़ा चिक किसे कहते हैं? मुर्गी के बच्चे को चिक कहते हैं, ठीक है। तो a little egg is in its nest. एक छोटा सा अंडा कहाँ पर है? उसके घर में है। घर में है मतलब उसके घोंसले में है, नेस्ट में है, ठीक है। एक छोटा सा अंडा अपने घोंसले में है, उसमें से अचानक आवाज़ आती है। उस घोंसले में से जो अंडा रखा है उसमें से आवाज़ आती है। क्या आती है? पिक, कुछ क्रैक होने की आवाज़ आती है। पैक, उसका एक टुकड़ा निकल के बाहर उड़ता है, मतलब वो क्रैक होता है और उसका एक टुकड़ा छिलका जो है बाहर निकलता है। पॉक मतलब वो रोल डाउन होता हुआ नीचे नीचे उस घोंसले से नीचे आता है। अब वैसे तो पीओसी के पोक मीन्स क्या होता है? यदि पर्सन्स की बात करें तो पिंपल को कहा जाता है पॉक, है ना। और यदि हम अंडे की बात करें तो उसको जो छिलका होता है उसको बोलते हैं पीओसी के पॉक। अंडरस्टूड? तो यहाँ पर इसका मीनिंग ये है कि वो रोल डाउन होता हुआ पिक पैक पॉक, मतलब वो क्रैक होता है, फिर फूटता है थोड़ा सा और रोल डाउन होते हुए आवाज़ करते हुए नीचे की ओर आता है। अगली लाइन में क्या लिखा है? The little egg, the little egg rolls down the straw. वो घास फूस से होते हुए वो कहाँ जाता है? नीचे रोल डाउन होते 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 आता है आउट ऑफ the बार्न। और जो बार्न है वहाँ से गोदाम से नीचे गिरता हुआ आ जाता है, लुढ़कता हुआ। अब वो जैसे ही आता है तो फिर उससे आवाज़ आती है पिक, तो एक शिप होती है। कौन होती है? शिप होती है। तो वो सोचती है ये किसकी आवाज़ है। फिर वो रोल डाउन होते हुए एक डॉगी के पास से गुजरता है, फिर आवाज़ आती है पैक, और एक एनिमल मतलब गाय के पास से होकर गुजरता है और फिर आवाज़ करता है पॉक, पिक पैक पॉक। अब the little egg rolls down the hill and the and into the woods. Woods means लकड़ियाँ नहीं होता है यहाँ पर, वुड्स का मीन है जंगल, जहाँ पर बहुत सारे पेड़ होते हैं ना, उसे कहते हैं वुड्स। वुड्स मीन्स सिर्फ लकड़ियाँ नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर वो लिटिल एग रोल डाउन होता हुआ कहाँ आता है? नीचे हिल से नीचे आता है। और यहाँ पर बार्न का मीनिंग आपको दिया गया है कि एक बड़ी बिल्डिंग, फार्म हाउस जो होता है ना, जहाँ पे एनिमल्स को रखा जाता है, ठीक है। मैंने आपको गोदाम बताया, तो यहाँ पर ये किसका घर है? ये एनिमल्स को रखने का स्थान है, ठीक है। यहाँ पे एनिमल्स को रखा जाता है, वो उनके सामने से रोल डाउन होता हुआ होता नीचे आता है और कहाँ चला जाता है? हिल को पार करते हुए जंगल की ओर बढ़ता है। वहाँ पे एक लोमड़ी है शायद, वो देखती है और कह सोचती है उसको खा जाऊँ, तो मुंह में जैसे ही पकड़ती है वो अंडा फिर क्रैक होता है और आवाज़ आती है पिक, डर के मारे मुंह से छोड़ देती है। फिर आवाज़ आती है जैसे ही वो छोड़ती है पैक, और घबराहट के मारे उसे छोड़ के जैसे ही वो मुंह से नीचे गिराती है तो वो रोल डाउन होकर आगे चला जाता है, मतलब लुढ़कता हुआ अंडा आगे चला जाता है और आवाज़ करता है पॉक, पिक पैक पॉक। अब वो छोटा सा अंडा क्या करता है? Down a hole. The little egg rolls down a hole. जो वो छोटा सा अंडा है रोल डाउन करके कहाँ जाता है? एक छोटे से होल में चला जाता है, छेद में चला जाता है, गड्ढे में। पता है होल में कौन रहते हैं? रैबिट्स रहते हैं। तो रैबिट्स के बेबीज क्या करते हैं? उसको shoots out into the night, रात के अंधेरे में देते हैं उसको शूट करके बाहर फेंक के बाहर निकाल देते हैं, वो उसके घर में चला जाता है वो अंडा, तो उसको किक करके बाहर कर देते हैं। The little egg hops across a field. अब वो जंप करता हुआ, मतलब अब उस अंडे में से एक पेड़ निकल आया है बाहर, ठीक है। अब वो जो पेड़ निकल आए हैं, एक या दो जो भी हैं, वो जंप करते हुए आगे बढ़ते हैं, एक फील्ड को क्रॉस करते हैं, एक खेत को क्रॉस करते हुए आगे बढ़ते हैं, and flies up into the sky. और अचानक उसे कोई बर्ड पकड़ लेता है। कौन दिख रहा है यहाँ पर बर्ड? अरे ये तो आउल है, तो उसको आउल उठा लेता है। कौन उठा लेता है? आउल उठा लेता है और उसे उठाकर कहाँ ले जाता है? Flies up into the sky, और आसमान में उड़ा कर ले जाता है। फिर आवाज़ आती है क्रैक क्रैक क्रैक, और फिर कुछ टूटने की क्रैक की आवाज़ आती है उस अंडे में से, और वो अंडा जाकर किस पे गिरता है? उस डॉगी पे। जैसे ही डॉगी पे गिरता है फिर अंडा कुछ फूटता है और उसमें से दो पंख बाहर निकलते हैं। क्या बाहर निकलते हैं? दो पंख। पहले दो पेड़ निकले थे, अब क्या निकले हैं? दो पंख बाहर निकले हैं। और वो जो अंडा ले जाता है ना आउल, वो उसके मुंह से, मतलब उसके पंजों से छूट जाता है और सीधे किस पे गिरता था? किस पे गिरा था? वो डॉगी के ऊपर गिरता है। और जैसे ही डॉगी के ऊपर गिरता है वो टूट जाता है, और जैसे ही वो टूटता है, क्रैक होता है, उससे बाहर एक छोटा सा चिक निकलता है नेस्ट से बाहर। मतलब वो कहाँ पहुँच जाता है? वापस अपने नेस्ट में पहुँच जाता है और उससे छोटा सा चिक यानी मुर्गी का बच्चा निकलता है और वो बोलता है chip chip chip. The story is written by Tanya Landman. Okay, ये तानिया लैंडमैन के द्वारा लिखी गई है। बहुत प्यारी स्टोरी थी। आप भी अपने फ्रेंड्स को, पेरेंट्स को ये स्टोरी ज़रूर सुनाइएगा। आप इसे सुन लीजिए और अपने फ्रेंड्स को सुनाइएगा। Okay, have a nice day to all.